हेलो दोस्तों, कैसे आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं बनाने वाला हूँ ये वाली गन। आप देख सकते हैं गाइस यार ये एक साउंड गन है। आप इससे काफ़ी ज़्यादा धमाकेदार साउंड क्रिएट कर सकते हैं। और गाइस यार आप देख सकते हैं देखने में एकदम रियल जैसी लग रही है, आप देख सकते हैं। लेकिन गाइस यार ये रियल गन नहीं है। इससे मैंने पहले बताया था आपको, इससे सिर्फ़ साउंड क्रिएट किया जा सकता है और इसमें कोई गोली वगैरह नहीं लगती है। तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो अगर गाइस यार आप भी इसे बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखना। चलिए देखते हैं इसे किस तरीके से बनाते हैं और वीडियो करते हैं शुरू।
तो गाइस इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम पेपर पर ड्रॉ करेंगे। तो हमें पूरा ड्रॉ नहीं करना है, हमें सिर्फ़ कुछ पार्ट ड्रॉ करना है। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आप ड्रॉ कर सकते हैं। आप अपने हिसाब से ड्रॉ कर सकते हैं जिससे आपको जिस तरीके से शेप आपको चाहिए। तो यहाँ पर मैंने कुछ इस तरीके की शेप रखा है। तो यहाँ पर मैंने प्लाई को भी कट कर लिया है और हाफ़ इंच की प्लाई है तो कुछ इस तरीके की शेप में कट कर लिया है। और यहाँ पर हमें चाहिए एक Aluminium की पाइप। तो गाइस आप देख सकते हैं Aluminium की पाइप मैंने ले लिया है। आप किसी भी पाइप का यूज़ कर सकते हैं। तो हमें यहाँ पर दो डॉट लगा रखा है, तो इसके बीच वाला पार्ट हमें कट करके निकाल लेना है। तो इसे निकालने के लिए मैं यूज़ करूँगा ड्रिल मशीन का। तो यहाँ पर मैं ड्रिल मशीन की मदद से काफ़ी सारे होल कर दे रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से मैंने काफ़ी सारे होल इसमें कर दिए हैं। तो आप देख सकते हैं। तो अभी हमको इनको जो है सभी को निकाल लेना है, अच्छे से फिनिशिंग कर देनी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे को मैंने जो है एक होल में कन्वर्ट कर दिया है। तो अभी यहाँ पर आपको रिगमाल की मदद से इसे अच्छे से घिस देना है। गाइस आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर अच्छे तरीके से इसे घिस दिया है। तो अभी इसकी फिनिशिंग जो है काफ़ी अच्छी हो चुकी है। तो अभी गाइस यहाँ पर हम दो कट लगाएँगे, हाफ़ कट लगाना है हमें, पूरी तरीके से पाइप को कट नहीं करना है। तो यहाँ पर मैं दो हाफ़ कट लगाऊँगा कुछ इतना गैप करके। तो अभी हमें ऊपर वाला पार्ट निकाल देना है। तो इसे निकालने के लिए मैं यहाँ पर ज्वेलरी शॉप के यूज़ कर रहा हूँ। तो जब तक मैं इसे कट कर रहा हूँ आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो अभी अच्छे तरीके से कट हो चुका है। तो अभी हमको इसको निकाल लेना है। और अभी हम गाइस यहाँ पर अच्छे से फिनिशिंग करने के लिए यूज करेंगे आरी का। तो आरी से मुझे अच्छे तरीके से घिस देना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं घिसने के बाद ये काफ़ी फिनिशिंग हो चुका है यहाँ पर। तो अभी आते हैं इसके आगे, आगे वाले प्रोसेस पे। तो गाइस यार हमें ले लेना है एक स्प्रिंग। तो कुछ इस तरीके की स्प्रिंग आपको ले लेना है, आप देख सकते हैं। और साइकिल की तिली, तो इसे हमें कट कर लेना है कुछ इस तरीके के छोटा सा एक टुकड़ा, तो आप देख सकते हैं। और गाइस यार हमें इसे जो है अच्छे से टाइट कर देना है। फिर उसके बाद हमें कुछ इस तरीके का पार्ट चाहिए, आप कहीं से जुगाड़ कर सकते हैं। मैंने भी इसे जो है कहीं पर मुझे इसे मिल गया था तो मैंने यहाँ पर इसका यूज़ कर ले रहा हूँ। आप इसके जगह नट बोल्ट का भी यूज़ कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ इस तरीके से इसे लगा देना है। उसके बाद आपको स्प्रिंग जो है उसके अंदर डाल देनी है। और अभी जो है आपको यहाँ पर जो मैंने होल किया था पहले से एक, तो उसके अंदर इसे जो है लगा देना है। तो अभी आप देख सकते हैं अच्छे से काम कर रहा है, आगे पीछे हो रहा है। तो हमें ऐसे ही करना है। तो स्प्रिंग काफ़ी टाइट होनी चाहिए जो कि काफ़ी तेज़ी के साथ झटके दे पाए। और गाइस यहाँ पर देख सकते हैं मैंने प्लाई को कुछ इस तरीके से यहाँ पर फिक्स करना है। तो उसके लिए पहले मैं यहाँ पर ट्रिगर का यूज़ करूँगा, ट्रिगर यानी बनाऊंगा मैं। तो ट्रिगर बनाने के लिए मैं यहाँ पर पीवीसी सीट का यूज़ कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं। तो इसे हमें इस तरीके की शेप में कट कर लेना है। तो चलिए इसे कट कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर कुछ इस तरीके की शेप में इसे कट कर लिया है और काफ़ी फिनिशिंग कर दिया मैंने। पीछे एक कट लगाया है उसको, उसको गाइस यार मैंने इसलिए लगाया है ताकि मैं यहाँ पर स्प्रिंग को जो है अच्छे से फिक्स कर सकूँ। तो इस तरीके की स्प्रिंग लगेगी। तो बिना स्प्रिंग के ये कुछ इस तरीके से काम करेगा, यानी कि जब भी नीचे खींचेंगे तो ये ऊपर वापस नहीं जाएगा। तो स्प्रिंग लगाने के बाद आप देख सकते हैं ये जो है अपने आप ही ऊपर जाने लगा। तो हमें कुछ ऐसा ही चाहिए।
तो ये भी अच्छे से काम कर रहा है। तो अभी गाइस आते हैं हम इसके ऊपर वाले हिस्से पर। तो हमें इसे कुछ इस तरीके से यहाँ पर इसे फिक्स करना है। तो उसके लिए गाइस हम यहाँ पर एक होल करेंगे ऊपर साइड। तो अभी ये कुछ ऐसे काम कर रहा है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर एक हाँ साइकिल की तिल लेनी है, तो इसके जो है ट्रिगर के आगे लगाने के लिए। तो यहाँ पर यल शेप में मैंने इसे कट कर लिया, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर इसे अच्छे से चिपका देना है। यहाँ पर चिपकाने के लिए मैं यूज कर रहा हूँ सुपर ग्लू का। तो सुपर ग्लू की मदद से आप जो है इसे अच्छे से चिपका देना है आपको। तो यहाँ पर मैं इसे जो है अच्छे से चिपका दे रहा हूँ और कुछ ऐसा ही हमें बनाना है। तो आप देख सकते हैं। और अभी हमें इसे जो है इसके अंदर जो है फिक्स करना है कुछ इस तरीके से, आप देख सकते हैं। तो हम यहाँ पर एक होल करेंगे ड्रिल की मदद से। तो आप देख सकते हैं आर पार होल करना है और एक लंबा सा आपको स्क्रू चाहिए, आप देख सकते हैं ये कुछ इस तरीके से। तो हमें इसे इसमें जो है अच्छे से टाइट कर देना है। और उसके बाद हमें यहाँ पर एक होल करना है प्लाईवुड में। तो आप देख सकते हैं, तो ऊपर से मैं यहाँ पर होल कर लेना है। तो आपको ध्यान देना है कि आपको सीध में ही होल करना है, जैसा पाइप में होल हो उसी के सीध में प्लाई में भी होना चाहिए। तो ऊपर की तरफ से मैं अच्छे से इसे जो है टाइट कर दे रहा हूँ स्क्रू को। तो कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं काफ़ी मजबूत हो चुका है। तो अभी हमारी गन कुछ ऐसे काम करेगी। तो अभी स्प्रिंग आपको लगा देनी है, आपको ध्यान रखना है होल करते वक्त आपको स्प्रिंग वगैरह सब कुछ निकाल लेना है। उसके बाद अभी आपको फिर से वही दोबारा प्रोसेस आपको स्प्रिंग लगानी है, उसके बाद सारे काम कर देने हैं। और भी आप देख सकते हैं गाइस यार ये हमारा गन जो है अच्छे से वर्क कर रहा है। ये पीछे खींचने के बाद जो है इसे यहाँ पर रोक ले रहा है, तो हमें ऐसा ही चाहिए। और ट्रिगर प्रेस करने के बाद ये जो है आगे की तरफ निकल रहा है। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से ही हमें चाहिए, तो आपको ऐसे ही बना लेना है। तो यहाँ पर मैंने पीवीसी की सीट कट करके राउंड शेप में यहाँ पर लगा दिया है, जिससे और भी ज़्यादा रियलिस्टिक लगे। तो आप देख सकते हैं और भी ज़्यादा ये अच्छा लग रहा है। तो अभी जो हमारी गन तो काफ़ी अच्छे तरीके से कंप्लीट हो चुकी है। तो अभी हम आते हैं इसके आगे वाले प्रोसेस पर। तो अभी ये कुछ इस तरीके से काम करेगी, आप देख सकते हैं। तो जब भी हम प्रेस ट्रिगर को प्रेस करेंगे नीचे की ओर, ये अच्छे से काम कर रहा है। तो भी आते हैं इसके आगे वाले प्रोसेस पर, जो कि यहाँ पर है। तो उसके लिए गाइस हमें एक पाइप कट कर लेनी है मेटल की, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से फिक्स करना है इसे। तो हमें इसे पहले पीछे की ओर खींच लेना है। और भी गाइस हमें इसे ग्लू गन से अच्छे से भर देंगे इसको अंदर पूरा, ताकि जो है हम उसको जो है फिक्स कर पाएँ अच्छे तरीके से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने ग्लू गन को काफ़ी अच्छे से यहाँ पर भर दिया है। तो अभी ये सूख चुका है। तो चलिए इसमें जो है ड्रिल करते हैं। तो ड्रिल करने के लिए मैं यहाँ पर उसी के पाइप जो मैंने कट किया था उसी सेम साइज का यहाँ पर ड्रिल करना है। तो यहाँ पर मैं अच्छे से ड्रिल कर दे रहा हूँ। तो बीचों बीच आपको ड्रिल करना है, आप ये बात ध्यान दीजिएगा। तो बीचों बीच एकदम आपको ड्रिल जो है कर देनी है।
तो अभी आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर अच्छे से ड्रिल कर दिया है, तो ये होल हो चुका है पूरा आर पार। तो यहाँ पर ये वाली पाइप जो है मैं अच्छे से फिक्स करना है, तो चलिए इसे फिक्स कर लेते हैं अच्छे तरीके से। यहाँ पर मैं गर्म करके इसे जो है अच्छे से फिक्स कर दे रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं मैंने गर्म करके इसमें जो है लगाया, ईजिली से चला गया और ये जो है अच्छे से चिपक भी गया है। तो अभी देख सकते हैं आप ये निकल नहीं रहा आगे की तरफ। तो अभी आप देख सकते हैं हमारी गन जो अच्छे से बन चुकी है। तो अभी हम बनाएंगे गाइस इसकी बुलेट। तो इसके लिए हम यहाँ पर यूज़ करेंगे साइकिल की वॉल का। तो आप देख सकते हैं मैंने कट कर लिया कुछ इस तरीके से और यहाँ पर गाइस यार हमने जो है इसे जो है तैयार कर लिया है। तो अभी चलिए इसमें जो अंदर जो लगाते हैं, अगर आप बुलेट बनाना चाहते हैं तो वीडियो मैंने ऑलरेडी जो है अपलोड कर दिया है चैनल पर, जाकर वापस देख सकते हैं इसे किस तरीके से बनाते हैं। तो हम इसे जो है आगे वाले पार्ट में लगाएंगे कुछ इस तरीके से। और गाइस यार भी हमारी गन जो है तैयार है फायर होने के लिए, यानी चलने के लिए। तो चलिए इसे चला के देखते हैं किस तरीके से काम कर रहा है और किस तरीके से साउंड करती है। यहाँ पर कुछ इस तरीके से साउंड करती है और हमें इसे जब निकाल लेना है तो हम इसे निकाल भी सकते हैं इजीली तरीके से और हमें दोबारा से इसे जो है फिर से चला सकते हैं। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करना और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम मिलते हैं आपको ऐसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।